फ्रेंड्स, आज ना आपके लिए मिनटों में बनने वाली और बिना गैस जलाए बनने वाली मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो बहुत ही टेस्टी और टेम्पटिंग है। एक बार ट्राई करिएगा, आपके घर में सबको बहुत टेस्टी लगेगी। तो यहाँ पर मैंने ले लिए हैं ब्रेड के स्लाइस। आप मिनिमम आठ स्लाइस तो ज़रूर लीजिएगा, इससे कम में आपकी मिठाई थोड़ी कम बनेगी। और अगर आप तीन से चार लोगों के लिए बनाना चाहते हैं तो कम से कम आठ से दस स्लाइस ज़रूरी हैं। आप क्या करेंगे, इसके किनारे हम चाकू के हेल्प से रिमूव कर देंगे और इनको आप चाहें तो इसका पाउडर बना कर रख सकते हैं। जब कटलेट बनाते हैं या कोई और डिश बनाते हैं उसमें आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये तीन से चार दिन आराम से बाहर और अगर स्टोर करके रखना चाहें तो फ्रिज में भी रख सकते हैं। अब क्या करना है, जो रिमूव कर दिए उनको साइड में रखेंगे, बाकी को हम छोटे छोटे टुकड़ों में या पीस में इसको हम तोड़ लेंगे। और तोड़ने के बाद इनको हमें ग्राइंड कर लेना है, तो ग्राइंडर में डालकर इसका पाउडर बना लेंगे। ये रेसिपी ना बिल्कुल आसानी से बन जाती है और इसमें आपको कुछ भी नहीं करना पड़ता, बिल्कुल घर में रखे हुए सारे सामानों से बनती है। अगर आप बिगनर हैं, आपको ज़्यादा कुकिंग नहीं आती है तो ये रेसिपी आपके लिए बहुत बेस्ट है। तो देखिए इसको ग्राइंड कर लिया और ग्राइंड करने के बाद फिर हम आगे की प्रोसेस करेंगे। ग्राइंड करने में आपको ध्यान रखना है, इसको पाउडर में ही रखना है, मतलब इसके पीसेस नहीं बचने चाहिए। इसको हमने एक बाउल में निकाल लिया और इसमें हम लेंगे, देखिए मेरा फ़ोन काफ़ी डिस्टर्ब करने लगा है और शायद आप मेरे वीडियो पसंद नहीं करते हैं इसलिए कमेंट भी नहीं करते हैं। तो पाउडर में हमने लिया एक कटोरी मिल्क पाउडर और इसके साथ हमने ले लिया एक कटोरी से थोड़ा कम शक्कर का बूरा और यहाँ पर हमने लिया है मारीगोल्ड बिस्किट। ये बिस्किट आपको क्या करना है, पहले छोटे तोड़ लीजिए और उसके बाद इसको भी पाउडर फॉर्म में ग्राइंड कर लीजिए। इसका जब हम मिठाई बनाएंगे ना और आप एक पीस खाकर देखेंगे ना तो आपको ये लगेगा ही नहीं कि आपने इसमें मावा यूज़ नहीं किया है। तो देखिए हमने बिस्किट को भी अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है और जो पहले हमने मिक्स तैयार किया था उसमें इसको डाल दिया और इसको अच्छी तरह से पहले सूखा मिक्स कर लेंगे और जब ये थोड़ा अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तब हम लेंगे फ्रेश दूध की मलाई। मतलब आपको दो तीन दिन पुरानी मलाई इसमें यूज़ नहीं करनी है क्योंकि वो थोड़ी सी ख़राब सी हो जाती, खट्टापन आ जाता है, कई बार महक भी आ जाती है। इसीलिए आप इसमें पुरानी मलाई बिल्कुल भी यूज़ मत करिए और फ्रेश जो आपकी पूरे दिन की या एक दिन पहले की है उसको यूज़ करिए। मलाई डालकर हम इसे अच्छी तरह से इसमें बाइंडिंग देखेंगे। यदि आपको लगता है कि इसकी बाइंडिंग कम है तो हम इसमें थोड़ा सा दो से तीन छींटे हम दूध के डालेंगे और उसके बाद इसका एक डो बना लेंगे। देखिए यहाँ पर मैंने कटोरी में काफ़ी मलाई लगी हुई थी, उसको निकाल लिया है और इसको बाइंड करना शुरू कर दिया है। इसकी बाइंडिंग हो रही है पर अभी थोड़ा सा ये पाउडर फॉर्म में है, तो हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड करेंगे, दूध ऐड करेंगे, उसके छींटे देंगे और उसके बाद ये डो फॉर्म में आ जाएगा।
आपको छींटे देकर ही करना है, एकदम से मिल्क इसमें ऐड नहीं करना, नहीं तो ये काफ़ी ज़्यादा गीला हो जाएगा और फिर हमारी बर्फ़ी इसमें तैयार नहीं होगी। तो देखिए इसमें बाइंडिंग बहुत बढ़िया बन रही है, डो अच्छा तैयार होगा। तो इसको हम एक डो फॉर्म में ले आएंगे और एक से दो मिनट के लिए आप चाहें तो रेस्ट कर सकते हैं, नहीं तो इसे पटे पर रख कर इसे चौकोर शेप दे दीजिए। चाकू की हेल्प से या हाथ से आप इसे प्रेस करके ऐसा शेप बना दीजिए और फिर इसके हम चौकोर पीस काट लेंगे। आप चाहें तो इसके हम जैसे आ, कोई भी शेप आप इसमें लेकर काटना चाहें काट सकते हैं। आप चाहें तो इसे फ्रिज में चार से पाँच मिनट के लिए रख दीजिए। उसके बाद काटने के बाद इसको डेकोरेट कर दीजिए और सर्व कर दीजिए। पाँच मिनट के अंदर आपकी टेस्टी मिठाई तैयार है, वो भी बिना गैस जलाए।